Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे नीट के admit Card के बारे में और City of exam के बारे में, यानी कि आपका एग्जाम City कौन सा रहेगा और आपका admit Card कब रिलीज होगा और ये आपको कैसे download करना है, क्योंकि इस बार प्रोसेस थोड़ा सा चेंज हुआ है। इसकी वेबसाइट से कैसे आपको download करना है और कैसे आपको City of examination check करना है। तो जैसे कि आपको पता है, जो नीट का एग्जाम है फिफ्थ ऑफ मई 24 को है और जनरली पहले की तरह अगर देखा जाए तो ये admit Card एग्जाम डेट से तीन या चार दिन पहले जारी हो जाते हैं। admit Card जारी होने से पहले एक आपको City of examination का इंफॉर्मेशन डिस्प्ले किया जाता है एनटीए की तरफ से, यानी कि जो आपका registration करते समय जो आपसे City लिया गया था, ऑप्शन लिए गए थे, उन ऑप्शन में से आपका एग्जाम City कौन सा है, कौन सा ऑप्शन आपको अलॉट किया गया है। जनरली ये ऑप्शन फर्स्ट ही अलॉट किया जाता है, फिर भी अगर कैंडिडेट ज्यादा अवेलेबल होते हैं तो second ऑप्शन भी अलॉट हो जाता है किसी किसी कैंडिडेट को। तो अगर हम City of examination के बारे में बात करें कि इसकी इंफॉर्मेशन हमें कब मिलेगी, तो जनरली ये एग्जाम डेट से एक वीक पहले हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, यानी कि 25 से लेके 28 तक ये कभी भी मिल सकती है इंफॉर्मेशन। 25 से लेके 28 अप्रैल तक एग्जाम City का डिस्प्ले कभी भी हो सकता है एनटीए की तरफ से। एग्जाम City का मतलब है कि उस City के अंदर ही आपका एग्जाम होगा, वो कौन सी कॉलेज या कौन सी स्कूल में होता है वो तो admit Card में आपको पता लगेगा, लेकिन कौन से City में एग्जाम होगा ये इस डेट को आपको पता लग जाएगा 25 से लेके 28 अप्रैल 24 तक। अब admit Card जारी होते हैं एग्जाम डेट से तीन या चार दिन पहले। अगर तीन या चार दिन पहले की डेट देखें तो फर्स्ट या फिर second में 24 को आपके admit Card रिलीज हो जाएंगे और इस admit Card में आपका एग्जाम सेंटर का नाम होगा कि कौन से City में आपका कौन से एग्जाम सेंटर पर एग्जाम है, तो ये आपको admit Card में पता लगेगा, लेकिन एग्जाम City आपको पहले पता लग जाएगी। कहने का मतलब ये है, एग्जाम City वो होती है जो एक डिस्ट्रिक्ट होता है, तो उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उस City के अंदर जितनी सारी कॉलेजें हैं, स्कूल्स हैं, उनमें एग्जाम लगती है, तो admit Card में पता लगेगा कि उस City के अंदर आपका किस कॉलेज या किस स्कूल में सेंटर आ रहा है। तो इसका प्रोसेस मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि इसका प्रोसेस थोड़ा सा इस बार चेंज हुआ है, वेबसाइट इस बार चेंज हुई है। तो आप या तो इस वेबसाइट से यहां अपना चेक कर सकते हैं एग्जाम City और admit Card download कर सकते हैं। जैसे ही एग्जाम City और admit Card की रिलीज की डेट आएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो आप exams dot N T A dot A C dot in oblique NEET oblique पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। इसमें कैंडिडेट एक्टिविटीज का यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा। इस कैंडिडेट एक्टिविटीज पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास में इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ लिखा हुआ आएगा City of examination, यहाँ लिखा आएगा, या फिर इंटीमेशन ऑफ सिटी, या फिर एग्जाम सिटी इंटीमेशन, इस प्रकार का लिंक आएगा। उस पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे एडवांस सिटी इंटीमेशन स्लिप इस प्रकार से लिखा आएगा। एप्लीकेशन नंबर आपने फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, सिक्योरिटी बिल फिल करना है। सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका एग्जाम सिटी डिस्प्ले हो जाएगा कि कौन सा आपका एग्जाम सिटी अलॉट हुआ है, आपको जो आपने ऑप्शन दिए थे उसमें कौन सा ऑप्शन आपको मिला है, आपका जो एग्जाम है वो कौन से सिटी में है, तो ये आपको यहाँ पता लग जाएगा। अब यहाँ पर आगे कैंडिडेट एक्टिविटीज में ही admit Card का ऑप्शन भी आएगा। जब admit Card रिलीज हो जाएंगे तो admit Card का ऑप्शन आएगा, तो उस admit Card पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे application number, date of birth, security pin fill करने के बाद में सबमिट पर क्लिक करेंगे तो फिर आपका admit Card download हो जाएगा। ये कैसे करना है उस समय जब admit Card रिलीज होगा तब हम आपको बता देंगे। तो एक तरीका तो ये है कि ऐसे आप download कर सकते हैं इसमें admit Card के बारे में। दूसरा तरीका यह है कि आप इस वेबसाइट पर भी जा सकते हैं, जो वेबसाइट आपने जहां से नीट का application form फिल किया था, NEET dot N T A online dot in, इस वेबसाइट पर जैसे ही आप विजिट करेंगे एडवांस सिटी इंटीमेशन स्लिप लिखा होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी ये एडवांस सिटी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी एडवांस सिटी की। admit Card पर क्लिक करेंगे तो admit Card की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और सिक्योरिटी पिन डालेंगे, सबमिट करेंगे तो आपका admit Card download हो जाएगा जैसे ये रिलीज होगा। तो ये कौन सी डेट को रिलीज होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। और City of examination आपका कहाँ आएगा, ये कब रिलीज होगा, जैसे ही रिलीज होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे बने रहें। संभावित डेट मैंने आपको बता दी है, फिर से बता देता हूं। जो City of examination का डिस्प्ले है एनटीए द्वारा 25 से 28 अप्रैल 2024 तक किया जा सकता है और admit Card 1 मई 2024 या 2 मई 2024 को रिलीज हो सकते हैं। तो ये जानकारी थी admit Card के बारे में, सिटी एग्जामिनेशन के बारे में, और बाकी जैसे ही अपडेट मिलेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।